आज जसी तहानू समझाओन जा रहे हैं कम्यूनिकेशन एरर अतिक प्रिंटर ओफ लाइन दी प्रॉब्लम दे बारे जद भी तहानू जिस तरीके ना तुसी इस पिचर्स नू देख रहे हो अगर एस तरीके अरर तहानू दखाई देवे जिस उब लिखा हुए कम्यूनिकेशन एरर ता इस टाइम तहानू प्रिंटर देवे मैं जिदो ओके करांगा तुसी देखोगे कि एस जगाते जिदो तुसी किलिक करोगे एस जगाता हड़ी प्रिंटर दे नाल आप्शन लिखी आ रही है यूज प्रिंटर आफ लाइन जादा तर एह दोना प्रॉबलमां ओनता एक ही कारण हो सकता है जाता तहाड़ी प्रिंटर दी वायर प्रिंटर नाल अटाश्ट नहीं है मतलिके ओ उस नाल लगी नहीं होई ते जाँ फिर जो तहाड़ी प्रिंटर दी पोर्ट है ओ लूज हो चुकी है अधे इस दा दूसरा कारण हो सकता है कि तहाँ डी प्रिंटर वायर खराब हो चुकी होए अगर तहाँ नो इस तरीके दी कोई भी प्राब्लम ओंदी है तां तुसी सब तो पहला अपने प्रिंटर वायर नो चंगी तरीके नाल चेक करना है कि पहला प्रिंटर वायर चंगी तरीके नाल मतलख के की ता अटी printer wire कंप्यूटर ना लग्यों है, तो दूसरी गल कि की ता अटी ओहो होई वायर printer नालवी attach है, इसनू चेक करण तो बाद तुसी एक वरी computer दे प्रिंटिंग देखे देखनी है, अगर इस दो बाद वी तहानू communication error दखाई दे रहा है ता तुसी एक वरी computer नू restart करके देखना है अगर computer restart करन तो बाद दवारा जोद तुसी printer दी command दोगे फिर वी तहानू communication error दखाई दे रहा है ता इस दा मतलब एही भी हो सकता है कि तहाड़ी printer दी wire खराब हो चुकी होए अधे उस दो बाद तुसी नवी printer दी wire लेा के एक वरी उसनू दवारा printer दे computer वी चलगों तो बाद उसनू दवारा चला के देखना है अगर फिर वी तहाड़ी printer दी wire चेंज करन तो बाद वी communication error दखाई दे रहा है ता इस दा एक होर भी कारण हो सकता है कि तहाड़ी printer दी port loose हो चुकी होए